This video is only for the education and knowledge purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public.
Michelle सतारह साल की आयु में एक बिन ब्याही माँ बन जाती है। अगले दस सालों में वो अलग अलग पुरुषों से तीन अलग अलग बच्चों को जन्म देती है। सारी रात नाइट क्लबों में डांस करती है, टॉपलेस बार में जॉब करती है, स्ट्रिपर्स का काम करती है और इस तरह से अपने बच्चों की परवरिश करती है। 2007 में मिशेल की मुलाकात ग्रेग से होती है। वो दोनों एक स्विंगर्स क्लब में मिलते हैं, जहां पर लोग खुलेआम शारीरिक संबंध बनाते हैं, एक दूसरे को देखते हैं, एक दूसरे के साथ एंजॉय करते हैं। ऐसे ही क्लब में ग्रेग की मुलाकात मिशेल नाम की इस महिला से होती है। मिशेल उस समय भी अन्य लोगों के साथ शारीरिक संबंध बना रही होती है जब ग्रेग उसे देखता है और उसे वो काफ़ी पसंद आती है। इतनी पसंद आती है कि वो उससे शादी करने का फैसला कर लेता है। एक काफ़ी अच्छा खासा नौजवान था, हालांकि उसकी भी शादी हो चुकी थी। उसकी एक छोटी डॉटर होती है और उसके अपना बिजनेस होता है जिसमें वो सालाना पाँच लाख से छः लाख डॉलर कमाता है। वो काफ़ी अच्छा बॉडी बिल्डर, काफ़ी अच्छा मार्शल आर्ट एक्सपर्ट होता है, हर तरह से खुश और संपन्न। उसकी मुलाकात जब मिशेल से होती है तो सात से आठ महीने की डेटिंग के बाद वो दोनों एक दूसरे से शादी करने का फैसला करते हैं। इस शादी से मिशेल के पहले बच्चे खुश नहीं होते। उन्हें ग्रेग एक घमंडी इंसान लगता है, एक बदमाश इंसान लगता है। और इसी तरह ग्रेग के भी घर वाले मिशेल से ज़्यादा खुश नहीं होते, क्योंकि जब ग्रेग मिशेल को पहली बार मिला था उस क्लब में ग्रेग का भाई माइकल भी उसके साथ था। तो उसने घर वालों को बता रखा होता है कि मिशेल किस तरह से स्ट्रिप क्लब्स में और स्विंगर्स क्लब में काम करती थी, वहां पर एंजॉय करती थी। फिर भी सात आठ महीने की डेटिंग के बाद ये दोनों शादी कर लेते हैं और इसकी शादी के बाद इनके घर वालों से अलग होने का जो पहला सिलसिला शुरू होता है उसमें ग्रेग की बहन मिशेल पर इल्ज़ाम लगाती है कि उसने उसके पति को उससे छीनने की कोशिश की है। वो बताती है कि उसके पति को अकेले में मिशेल ने अपने घर बुलाया और जब उसने उसे अपने घर बुलाया तो उसने कुछ भी कपड़े नहीं पहने हुए थे, लेकिन उसका पति समझदार निकला और उसके पति ने आकर ये सारी बात ग्रेग की बहन को बता। इसके बाद उनका ग्रेग से बोलचाल कुछ कम हो जाता है। इसके बाद दूसरी घटना होती है कि जब मिशेल ग्रेग की बड़ी बेटी, जो कि उसकी पिछली बीवी से हुई बेटी थी, उसको एक रिहाब सेंटर में पहुंचा देती है, उसके ऊपर ड्रग्स लेने का इल्ज़ाम लगाया जाता है। अब इसी दौरान ग्रेग और मिशेल की एक खुद की बच्ची भी होती है। उनके घर भी एक लड़की जन्म लेती है।
अब धीरे धीरे ग्रेग मिशेल से थोड़ा सा परेशान होने लगता है। हालाँकि शुरुआत में ये काफ़ी खुशहाल परिवार था। अपनी पहली शादी की सालगिरह पर वो उसे मर्सिडीज की एक कार लेकर देता है। उसके लिए एक अलग से मकान बुक करवाता है। घर उनका जो होने वाला होता है, जहाँ पर वो दोनों रहने की सोचते हैं फ्यूचर में, वो काफ़ी पॉश इलाके में होता है, काफ़ी महँगा घर होता है और उसकी बुकिंग की जाती है। इसके अलावा ग्रेग एक बिज़नेस भी मिशेल को खोल के देता है ताकि वो अपने पुराने काम छोड़ सके और इस बिज़नेस पर ध्यान लगा सके। डेढ़ से दो लाख डॉलर की इन्वेस्टमेंट के साथ ये बिज़नेस शुरू किया जाता है, लेकिन मिशेल क्योंकि उसका शुरू से ही ध्यान गलत कामों में था, उसका इस बिज़नेस पर बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं बनता। तो वो इस बिज़नेस को सिर्फ़ एक एटीएम की तरह यूज़ करती है, दिन की जो भी बिक्री होती है, जो भी पैसे उनके जेब में आते हैं, मिशेल वो सारे के सारे पैसे खर्च कर जाती है। लेकिन ग्रेग को इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था, क्योंकि वो काफ़ी धनवान था, अपने दूसरे बिज़नेस से काफ़ी अच्छा पैसा कमा रहा था, लेकिन मिशेल के खर्चे दिनों दिन बढ़ते जा रहे थे। अचानक एक दिन सब कुछ बदल जाता है। तेरह अक्टूबर को सुबह चार बजकर चालीस मिनट पर मिशेल 911 डायल करती है, जो कि इमरजेंसी नंबर होता है, और चिल्लाते हुए पुलिस को बताती है कि उसके घर में एक व्यक्ति था जिसने उसके पति को गोली मार दी। मिशेल कहती है कि जब उसने यह सब देखा तो वो उसी समय बेहोश हो गई और उसे उसके बाद कुछ भी ध्यान नहीं है। अब जब उसकी नींद खुली तो उसने तुरंत पुलिस को फ़ोन किया। उनकी छोटी बेटी भी वहीं सो रही थी, इसलिए मिशेल तेज़ी से पहले छोटी बेटी की तरफ़ भागी और उसे अब कुछ नहीं पता कि वो कातिल घर में है या यहाँ से चला गया। पुलिस दो मिनट के अंदर वहाँ पर पहुँचती है और मिशेल को बाहर निकाला जाता है और उसके बाद अंदर घुसकर सारी जगह की तलाशी ली जाती है। लेकिन पुलिस को तलाशी लेने के बावजूद वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता। पुलिस घर का चप्पा चप्पा छानती है, लेकिन वहाँ पर कोई भी घुसपैठिया नहीं होता। उसके बाद जब पुलिस मास्टर बेडरूम की तरफ़ बढ़ती है तो अंदर जाकर हैरान रह जाती है। अंदर ग्रेग की खून से लथपथ लाश पड़ी होती है। उसके दाहिनी ओर गोली लगी होती है। पुलिस तेज़ी से फोरेंसिक को बुलाती है और वो अपनी जाँच शुरू करते हैं। अब यहाँ पर मिशेल से फिर से पूछताछ की जाती है, क्योंकि वो एकमात्र गवाह थी। तो वो बताती है कि वो अपनी बेटी के साथ सोफे पर सो रही थी कि अचानक तेज आवाज़ आई और वो फिर से अपने बेडरूम की ओर भागी अपने पति को देखने के लिए, क्योंकि उसके पति के कमरे से वो आवाज़ आई थी। जब वो वहाँ पहुँची तो वहाँ पर एक काले कपड़े पहने हुए शख्स था। उसके बाद क्या हुआ उसे कुछ याद नहीं, क्योंकि उसके बाद वो बेहोश हो गई।
अब मिशेल की ये बात सुनकर फोरेंसिक टीम अपनी जांच शुरू करती है और जांच के दौरान वो काफ़ी जल्दी यह पता लगा लेते हैं कि पूरे घर में किसी के भी फिंगरप्रिंट्स नहीं है। अब ये काफ़ी हैरान करने वाली बात होती है, क्योंकि हमारे घरों में जब हम कोई भी दरवाज़ा, कोई भी जगह इस्तेमाल करते हैं, बेडरूम हम चीज़ों को यूज़ करते हैं, रिमोट, इस सब चीज़ों पर हमारे फिंगरप्रिंट्स रह जाते हैं। तो फॉरेंसिक जब भी जांच करता है तो वो इस बात की जांच करता है कि घर के सदस्यों के अलावा और बाहर के किस सदस्य के फिंगरप्रिंट्स इन चीज़ों पर हैं। लेकिन जब मिशेल के घर की जांच की जाती है तो वहां पर उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। अब इसका मतलब ये होता है कि किसी ने सारे फिंगरप्रिंट्स साफ किए हैं। जब वो उसके घर की तलाशी लेनी शुरू करते हैं तो उन्हें वहां पर वाइप्स भी मिल जाते हैं, जिनके साथ ये इन्हें अंदाज़ा लगाया जाता है कि शायद इन्हीं वाइप्स से ये फिंगरप्रिंट्स को साफ किया गया है। अब मिशेल को लेकर पुलिस स्टेशन पहुंचा जाता है क्योंकि वो मामले की एकमात्र गवाह थी और पहला शक भी असूलन पुलिस उसी पर करती है जो वहां पर मौजूद होता है। तो जब मिशेल से पूछताछ की जाती है तो मिशेल यहाँ पर अपना बयान बदल देती है, क्योंकि फॉरेंसिक उसे जब बताता है कि तुम्हारे घर पर किसी तरह के बाहरी आदमी के आने के कोई भी आ, सुराग नहीं मिले, कोई भी तोड़फोड़ नहीं हुई, दरवाज़ा सही सलामत था, किसी ने जबरदस्ती घर में एंट्री नहीं मारी और ना ही हमें वहां पर किसी अन्य व्यक्ति के किसी तरह के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं और यहाँ तक कि घर वालों के फिंगरप्रिंट्स भी ज़्यादातर चीज़ों से साफ किए जा चुके थे। तो अब मिशेल को लगता है कि कहीं वो फंस ना जाए, तो वो अपना बयान बताती है कि असल में उसके पति ने आत्महत्या की है, लेकिन वो अपनी छोटी सी बेटी को ये नहीं बताना चाहती थी कि उसके पति ने आत्महत्या की है ताकि उसके बेटी पर बुरा प्रभाव ना पड़े। तो इसलिए उसने ये कहानी गढ़ी कि किसी अनजान शख्स ने ग्रेग को गोली मार दी है और उसी ने सब जगह से वाइप लेकर गन से और बाकी जगहों से वो निशान साफ किए ताकि और कोई निशान किसी तरह का वहां पर ना मिले। अब पुलिस जब यह बात सुनती है तो पुलिस इस केस के जो फैक्ट्स होते हैं, जो क्राइम के फोरेंसिक के सबूत होते हैं, उनसे छेड़छाड़ करने का इल्जाम मिशेल पर लगाती है और ये खास इल्जाम नहीं होता, मिशेल को उसी दिन जमानत मिल जाती है। तो यहां तक कि उस पर किसी तरह के खून का या कोई इस पर शक भी नहीं किया जाता कि शायद इसने अपने पति को मारा हो। उसके ऊपर सिर्फ इतना सा केस दर्ज किया जाता है कि इसने सबूतों के साथ छेड़छाड़ की है। उसकी कहानी पर पुलिस यकीन कर लेती है और मिशेल उसी दिन बेल लेकर बाहर आ जाती है। हिरासत से रिहा होने पर वो ग्रेग के दुखी परिवार से मिलती है और उन्हें भी वही कहानी बताती है जो उसने पुलिस के साथ साझा की थी।
मिशेल यह भी दावा करती है कि ग्रेग पिछले काफ़ी दिनों से काफ़ी तनाव में था और एक बार जब वो गैराज में गई तो ग्रेग अंदर ही गैराज के अंदर मर्सिडीज चलाकर काफ़ी तेज़ी के साथ उसकी रेस और पैडल दबा रहा था। उसे उस समय भी लगा कि शायद ग्रेग आत्महत्या करने का विचार कर रहा है। बात चलती है क्योंकि वो एक छोटा सा कस्बा था, वहाँ पर तेज़ी के साथ ये बात फैलती है और यहाँ तक कि अखबार में भी आ जाता है कि किस तरह से एक अमीर व्यक्ति उसकी मौत हो गई है और उसके बारे में दो धारणाएँ हैं कि शायद किसी ने कत्ल किया है और शायद उसने खुद ही आत्महत्या कर ली है। अब इसके बाद काफ़ी तेज़ी से मिशेल में परिवर्तन आते हैं। मिशेल अपने पति की अंतिम संस्कार में शामिल नहीं होती, किसी भी तरह की सर्विस को वो अटेंड नहीं करती और इसकी अनुपस्थिति से जो ग्रेग का परिवार होता है वो काफ़ी इससे आ, उसको आघात पहुँचता है, उसे काफ़ी दुख लगता है कि ये कैसी पत्नी है जो अपने पति के संस्कार में ही नहीं आई। तो उन्हें लगता है कि इसे शायद अपने पति की मौत का बिल्कुल भी दुख नहीं है। इसके अलावा जो काम मिशेल करती है, मिशेल ने उस बिज़नेस को बेचने का फैसला करती है, वो जो उसके पति ने उसके लिए खरीदा था। ये बिज़नेस डेढ़ लाख डॉलर में खरीदा गया था, जबकि मिशेल उसे सिर्फ़ पैंतालीस हज़ार डॉलर में बेच देती है। उसके अलावा जो ग्रेग का ओरिजिनल बिज़नेस था, जिससे वो हर साल पाँच से दस लाख डॉलर की कमाई करता था, उस कंपनी को भी मिशेल सिर्फ़ आठ हज़ार हर महीने पर बेच देती है, क्योंकि उसे किसी तरह के बिज़नेस का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, ना ही उसकी वो मेहनत की कमाई थी, और इसी वजह से उसके लिए उसकी कोई वैल्यू भी नहीं होती। आपको क्या लगता है, क्या ये बात सत्य है कि जब इंसान ने अपनी मेहनत से वो चीज़ नहीं कमाई होती तो उसके लिए उसकी कोई वैल्यू भी नहीं होती? प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अब कहानी आगे बढ़ती है और अब ग्रेग का जो परिवार होता है वो ये मानना शुरू कर देता है कि मिशेल ने यह सब ग्रेग की संपत्ति को हासिल करने के लिए किया था। उन्हें उस पर शक होता है। अब उसकी जो मौत की वजह बताई जाती है कि उसने सुसाइड किया था, परिवार उस पर भी उंगली उठानी शुरू कर देता है। फॉरेंसिक अपना काम करती रहती है। अब वो सबसे पहले उस हथियार को फाइंड करते हैं जिसकी गोली से ग्रेग की मृत्यु हुई और वो ग्रेग का अपना ही हथियार होता है, क्योंकि ये पुलिस के रिकॉर्ड में होता है कि उसके पास भी एक वेपन था जो 45 कैलिबर का वेपन था। उसकी जब गोलियों के खोल की पहचान की जाती है तो पता चलता है कि इसी हथियार से उसकी हत्या की गई है या उसने आत्महत्या की है। अब इसके साथ एक ही और बात जो फॉरेंसिक में पता चलती है जब शव का पोस्टमार्टम वगैरह किया जाता है कि ग्रेग को जो गोली मारी गई थी वो एकदम सीधी गई थी। अगर उसने खुद को गोली मारी होती तो वो टेढ़ी जाती। सीधी गोली दिमाग के आर पार तभी होती है जब किसी और शख्स के द्वारा एकदम सीधी बंदूक पकड़कर माथे पर रखकर चलाई जाए। तो पहला शक ये हुआ और दूसरा शक ये था कि जो फोरेंसिक के हिसाब से गोली उसको लगी थी, वो कम से कम 6 इंच से 24 इंच की दूरी पर चलाई गई थी, ना कि अपने हाथ से उसने चलाई थी। इसका मतलब कि 24 इंच काफ़ी बड़ा फासला हो जाता है, कोई दूसरा शख्स वहाँ पर था जिसने वो गोली चलाई। अब इन सब की रिपोर्ट आने के बाद तुरंत प्रभाव से मिशेल को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, क्योंकि फिर से मिशेल ही पहला शक उस पर ही जाता है और अब वही मेन एक्यूज बनती है। अब उसे फिर से इस केस का, इस मुकदमे का सामना करना पड़ता है। उसके बाद उसकी जो हरकतें भी थी, जिस तरह से उसने तकरीबन ग्रे की सारी संपत्ति को बेचा, वाइंड अप किया, उससे भी लगने लग गया था कि ये शायद उसकी दौलत के पीछे ही उसने यह सब किया है। अब मिशेल को जब गिरफ़्तार करके लाया जाता है तो मिशेल के साथ पहले ही एक केस चल रहा होता है सबूतों के साथ छेड़छाड़ करने का, और उसके बाद उसके ऊपर ये बाकी जो चीज़ें होती हैं उसके बाद भी उससे रिलेटेड केस चलाया जाता है। अब उसे मेन एक्यूज बनाया जाता है कि शायद इसी ने कत्ल किया है। अगर ऐसा साबित होता है तो उसे 50 से 100 वर्षों तक की जेल हो सकती थी। अब जब मुकदमा चलता है तो यहाँ पर भी मिशेल एक चाल चलती है। ग्रेग से, ग्रेग की मौत के कुछ ही देर के बाद मिशेल की दोस्ती अपने ही बेटे के एक दोस्त से हो जाती है, जिसके साथ वो एक जिम भी खोलती है और उस अपने बेटे के दोस्त के साथ ही वो लिव इन रिलेशन में रहने लग जाती है। अब जब जज के सामने उसे पेश किया जाता है तो यहाँ पर भी वो धोखाधड़ी से बाज नहीं आती। वो जज को जज को एक रिपोर्ट पेश करती है कि वो प्रेग्नेंट है और उसे जुड़वा बच्चे होने वाले हैं और उसके सपोर्ट में वो एक सोनोग्राफी टेस्ट भी प्रस्तुत करती है, यानी कि अल्ट्रासाउंड वगैरह की चीज़ें वो अपने वकील के थ्रू पेश करती है। जज उसे पैरोल पर छोड़ देता है और कहता है कि जब तक ये अब माँ नहीं बन जाती, इसके बाद ही मुकदमे की पैरवी की जाएगी। अब जब मिशेल वहाँ से निकल कर आती है तो आते ही वो एक टीवी चैनल को एक इंटरव्यू दे देती है। अब उस इंटरव्यू में वो फिर से अपनी पुराने वाली बात दोहराती है कि उसने कुछ भी नहीं किया, यानी कि वो अदालत को और पुलिस को जिम्मेवार ठहराती है कि उसे बेवजह फंसाया जा रहा है। अब जब वो जज वो इंटरव्यू सुनता है तो वो फिर से इस मुकदमे को खोल देता है, उसकी पैरोल कैंसिल की जाती है और मुकदमे की सुनवाई फिर से शुरू की जाती है। अब जज को लगने लगने जाता है कि मिशेल काफ़ी चतुर औरत है और वो इस तरह के झूठ आम ही बोल देती है। अब उसकी जांच करवाई जाती है तो पता चलता है कि वो गर्भवती भी नहीं थी। अब इसके बाद मामला काफ़ी हद तक साफ होने लगता है और सारी सबूत और गवाहों के अनुसार जैसे चीज़ें जोड़ी जाती हैं तो पहली चीज़ तो यही निकलती है कि किसी ने गोली चलाई, अब और कोई वहाँ पर था नहीं, कोई फोर्स एंट्री नहीं थी। तो धीरे धीरे मिशेल पर दबाव बनाया जाता है और तमाम सबूत भी उसके ही अगेंस्ट होते हैं। तो अंत में वो मान जाती है कि उसी ने कत्ल किया था, उसी ने ग्रेग से गोली चलाई थी। और इसकी वजह सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। उसकी वजह ये थी कि अब मिशेल को लगने लग गया था कि ग्रेग है जो वो नीचे की ओर जा रहा है, यानी कि उसका पैसा कम होता जा रहा है, क्योंकि मिशेल के खर्चे ज़्यादा थे।
जो ग्रेग ने उस पर खर्चे भी किए थे, जैसे उसे बिज़नेस खोल के दिया या और उसकी कारों पर खर्च किया, जो ज़मीन ली थी, उन सब की वजह से भी वो काफ़ी डाउन चला गया था। और इतने में ही मिशेल को पता चलता है कि ग्रेग के नाम पर साढ़े आठ लाख डॉलर की एक इंश्योरेंस भी है। तो जैसे ही उसे पता चलता है, उसे ज़्यादा समय नहीं लगता ये अनुमान लगाने में कि जो ग्रेग है उसकी ज़िंदा रहने की अब कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन उसके मरने की ज़रूर वैल्यू है और साढ़े आठ लाख डॉलर उसको मिल सकते हैं क्योंकि वही उसकी एकमात्र पत्नी है, एक रिश्तेदार है। तो इस वजह से मिशेल ग्रेग के कत्ल की प्लानिंग करती है और एक दिन वो मौका पाकर उसी ही की गन से उसका कत्ल कर देती है और उसके बाद पुलिस को कॉल करती है। तो दोस्तों, कातिल चाहे कितना भी चतुर हो, कितना भी अपने आप को होशियार माने, एक ना एक दिन वो फंस ही जाता है। आपको कहानी कैसी लगी प्लीज़ बताइए, कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा और प्लीज़ एक छोटा सा लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस छोटे से चैनल को ग्रो होने का मौका मिले। जल्द ही मिलेंगे Crime Bhediya चैनल पर नई कहानी के साथ।